दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चेनल ऑनलीन पंचायत में आप सभी को पता ही है मेरे यूटूब चेनल ऑनलीन पंचायत है और दोस्तों आप ज़्यादा ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो को प्रत्येक नए अ आपको बोला है कि जैसे भी कोई न्यू अपडेट आता है मैं आपको वीडियो पोस्ट करकर बताते रहूंगा तो दोस्तों आज हम सीखने जा रहे हैं कि इग्राम सुराज पोर्टल पर परिसंपत्ति रेइस्टर किस प्रकार से ऑनलाइन हम फीट कर पाएं जैसा कि दोस्तो है कि हम आफलाइन उसको बना कर रखे तो दोस्तों अब उसी का जो ऑनलाइन वर्जन है हम किस प्रकार से इग्राम सुराज पोर्टल पर ऑनलाइन परिसंपत्ति रेइस्टर बना सकें और उसको हम ऑनलाइन सेफ करके रख सकें इग्राम सुराज पोर्टल पर उर जब भी उसका प्रेंट लेकर हमारी फाइल में रख सकें जिससे जब भी कभी आडिट हो तो कोई सी भी टीम आए हमारी ग्राम पंचायत में तो हमारी जो जान काई रहे परिसंपती रेइस्टर की पूरी सही सही रहे अब मैं आपको यह तायता हूं दोस्तों कि आप सभी को बेसे पता होगा अब परिसंपती रेइस्टर होता क्या है दोस्तों एक्चोन में ग्राम पंचायत का परिसंपती रेइस्टर का मतलब है ग्राम पंचायत की परिसंपती मतलब दोस्तों ग्राम पंचायत के अंतरगर ग्राम पंचायत में जितनी भी सरकारी चीज़े हैं वो सभी ग्राम पंचायत की परिसंपत्ती होती है परिसंपत्त निदलब असेट है ना असेट होती है सारी ग्राम पंचायत की सरकारी संपत्ती उसमें दोस्तों आ सकता है जैसे कि हमने मालो एक CC रोड बनाई है तो वो हमारी ग्राम पंचायत की परिसंपत्ती हो गई हमारी ग्राम पंचायत की एसेट हो गई यदि हमने मालीजी आगनवाडी भहुन बनाया है तो वो ग्राम पंचायत की परिसंपत्ती हो गई हमने कोई नाली निर्मान किया है तो वो परिसंपत्ती हो गई इसी तरह से दोस्तों से कई कार हैं पंचायत भून मनाया है तो वो ग्राम पंचायत की परिसंपत्ती हो गई यसे जितने भी कार दोस्तों हमारी ग्राम पंचायत कराती है बस सभी कार ग्राम पंचायत की परिसंपत्ती कहलाते हैं ठीके तो उन सभी को एक राइश्टर की रूप में हम सेव करके हमें रखना चाहिए और हम मैं सबसे अच्छी प्रोसेट दता रहा हूँ कि हम इग्राम सुराज पोटल पर ऑनलाइन किस तरह से सारी परिसंपत्ती को ग्राम पंचायत की ऑनलाइन सेव कर सके किस प्रकार से सेव कर सके ठीके दोस्तों तो इसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं लॉग इन करते हैं और दोस्तों कोई भी डाउट जा रहा हो तो आप comment box में लिखकर पूछ सकते हैं तो दोस्तों आभी हम login पर जाते हैं और login में दोस्तों इसमें हम सबस्पे लॉग करेंगे admin login पर आप सब्सक्राइब पता ही हमार पार 3 login है admin maker और checker तो हमें admin login सर यहां पर login करेंगे ठीक है और दोस्तों यहां हम 2021 के सलेट किया सम्मिट किया इसके बाद हम हमारे सामने जो home page जाएगे admin login की हम इस पर आ जाते हैं यह दोस्तों यह देखिए हमारा home page जा चुका है admin login का अब दोस्तों इसमें हमें जाना है यह asset option पर ठीक है asset option पर हम जाएंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पहला option है add option हमें add option पर क्लिक करना है यह देखिए मैंने क्लिक किया add option पर जैसे ही click किया धोस्तों तो हमारे सामने जो है यहाँ पर add asset करके आ जाएगा add asset मतलब परिसंपति को आप यहाँ पर add करिए जोड़िए ठीके तो दोस्तों यह देखिए focus area आ रहा है यहाँ पर focus area यहाँ select है हम इस पर select पर click करेंगे तो दोस्तों यहाँ आपके ग्राम पंचायत में जितने आपके बी काम होते हैं उन सभी के जो focus area है यहाँ जो मालीजी administrative and technical support adult and non-formal education agriculture, animal husbandry जैसे पश्व भीवाग संबंदे cultural activities, drinking water, पीने के पानी का जो focus area वो education, पड़ाई संबंदी इन में जिसमें भी दोस्तों आपने काम कराया है आपकी ग्राम पंचायत में आप उसको सलेट कलने जैसे इसमें बहुत सारे हैं फिशरी, मतश्यपालन ठीक है, ग्राम पंचायत ऑफिस इंट्राइस्ट्रुक्चर है आपने पंचायत बनाया है तो वो इसके अंदर ले सकते हैं, health ले सकते हैं लेंड इंप्रूब्मेंट है, दोस्तों, libraries ठीक है, जैसे बहुत सारे हैं जैसे मैं आपको, for example, एक यहां पर roots का लेकर आज़ता हूँ, चुकि हम अधिकतर सभी roots बनाते हैं हमारी ग्राम पंचायत पर, तो हम roots पर click कर देते हैं, ठीक है इसके बाद दोस्तों, आज़ाएगा asset type, तो यह हम select करेंगे movable और immobile दोस्तों, दो तरह की परिसंपत्ती होती है एक तो movable होती है जो कि हम एक जैसे दूसरे ले, ठीक है तो जैसे table या kursi हमने ली तो यह movable property में आया है सामुदेक सोचाले बनाया तो वो हमारा option आज़ाएगा e-moveable में, तो e-moveable में हम select कर लेते हैं asset category, अब दोस्तों, ऐसे category आती है ऐसे buildings की category आ रही है irrigation sources आ रहा है ऐसा तो दोस्तों, sanitation भी आ रहा है and sewerage facilities, तो हम अभी select कौन सी करेंगे roads, कोई हमने focus area, roads लिया तो हम इसमें roads, bridges and culverts bridges, pullia और pull in के लिए है तो हम road पे select कर लेते हैं asset sub category के आएगा हम इसमें select कर लेते हैं, यह देखिए यहाँ भी road भी है तो कई तरह की रहेंगे approach road, bridge भी select किया, culvert, flyover foot bridge, metal road तो हम यहाँ पर select करेंगे अब देखिए इसमें चार आप्शन आ रहे है purchase, construction, equation and donation तो दोस्तों यह खरीदी है यह construction कर रहे हैं, यह बनाई है ठीक है donate किसी ने किया है, तो वो आग जायागा तो हम चुकर कर रहे हैं, तो construction पर click कर देंगे अब दोस्तों जिसे में अता रहा हूं इसमें यह ध्यान रखेगा asset जो परिसंपति रेश्टर बना रहे हैं हमारे पाथ जितना भी दोस्तों पुराना रिकार्ट है उन सभी को हमें online करना ही है ठीक है दोस्तों, थोड़े दिन बात हमें सब चीज़े online करना ही है तो हम अभी से करकर रखें तो हमें कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी ठीक है तो जैसे यह हम रोट सीसी रोट कर रहे हैं कितनी भी पुरानी परिसंपति है उन सभी को हमें online करना है तो ownership, अब जो ownership में क्या जा जाए है year not known, तो year not known पर click कर देंगे तो अभी मुझे पता है तो मैं year known पर यहाँ click कर देता हूँ अब जैसे एक में road लिख रहा हूँ जो 2020 में यो नहीं है तो यहाँ click कर देता हूँ और sun यहाँ से select कौन सा कर लूँगा 2020, 2020 ठीक है, इसका total number of a set तो जैसे अभी मैं एक asset बना के दिखा रहा हूँ तो एक one पर click कर दिया one कर लिया, अब दोस्तों यहाँ पर आपके available blaze आने लगेंगे गाओं जो आपकी पंचायत में है तो आप यहाँ select कर सकते हैं जैसे हमेरे यह यहाँ गाओं में तो यहाँ पर पूरा लिख देते हैं फिर asset का पूरा description यहाँ लिख देंगे उसके बाद asset status यह हम लिखते हैं तो दोस्तों मेरे asset का name पूरा लिख दिया road का name पूरा लिख दिया asset description पूरा लिख दिया asset status मतलब परिसंपत्य का status क्या है तो in use यूज में है उपयोग में है रिपेरेवल मतलब सुधार योग है या इड रिपेरेवल मतलब सुधार योग है या इड रिपेरेवल मतलब सुधार योग भी नहीं है तो हम अभी इन यूज़ इन यूज़ सलेट कर लेते हैं इसका दोस्तों हमें यहां अभी कुछ नहीं करन पहली असेट ये करिए सेव सक्सेस्फुली हो चुकी है आप मुख्य पर क्लिक कर देते हैं अब दोस्तों आपको ये देखना है कि ये हमने जो परिसंपती रेइस्टर बना रहे हैं ये कहां सेव हो रहा तो हम क्या करेंगे इसके असेट पर वापी जाएंगे और ये मेनेज बना रहे हैं पर किलिक किया मीनिच असेट रूपे क्लिक करा तो असेट टाइप आ गया यहां दोस्तों इसमें सार fatto ला जिए हैं तो और ये मुख्य ग्रिक कर देंगे तो यह देखिए इसमें क्या होगा अभी जो हमने मेने चुकि दो असेट अभी दो परिसंपत्ती की जानकर अप्लोड कर चुका ओनलाइन तो वो दोनों दिख रही है तो यह देखिए असेट आइडी दिखेगी यहाँ पर आपको असेट नेम पूरा दिखे है दोस्तों इसमें रोट का है तो पूरा रोट की जो डेटेल डाली है पूरी वो यहाँ पर शो हो रही है इसका दोस्तों व्यू से हम देख सकते हैं मोटिफाय से हमें कुछ सुधार करना है बाद में तो वो सुधार भी कर सकते हैं, डिलीट से यहां डिलीट भी कर सकते हैं, असेट को इसी गलत चल गई है तो और यहां completed असेट लिखा है, सही का निसान लगा है, देखें व्यू करेंगे तो हमें व्यू पर पूरी असेट शो स्टेटस आप असेट इन यूज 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 तो यह हम इसमें दोस्तों जब भी चाहें, बाद में सुधार भी कर सकते हैं, कैसे हम बापस जाते हैं, असेट पर मेनेज, मनेज को आद वही इमोवेबल और गेट डाटा, तो यह देखें दोस्तों जैसे यह आप फिर सेट करें, तो आप देखें, हमने व्यू आप्शन समझ लिया, इसके दोस्तों में मोडिफाय से मोडिफाय भी कर सकते हैं, यह देखें मोडिफाय पर क्लिक किया, तो यह लिखा जाएगा, आर यह शोर यूज तो मोडिफाय असे डिटेल्स, तो हम यस कर दिंगे, तो उसके बा जो परिसंपत्ती गलत रइश्टर होगी, तो आप यहां से डिलेट भी कर सकते हैं, ठीके, तो दोस्तों मेरा आप से यह कहना है, कि आपके पंचायत में अभी तक जितने भी काम करवाएं आपने ग्राम पंचायत में, उन सभी का यहां पर आप परिसंपत्ती में जोड ले जिससे आपकी पूरी जानकारी यहां ओनलाइन फीड हो जाए, ओनलाइन शोग ने लगे, जिससे कभी भी ऑडिट यह करने कोई भी आया, या निरिक्षन करने कोई भी आया, तो उमारी ग्राम पंचायत का जो परिसंपत्ती रइश्टर है, असेट रइश्टर वो पूरा उनलाइन भी दीख सकते हो, यह जो पूरा बरम-silइन फमारी है, जो वी ग्राम सुराज पोस्टिल पर अभी जैसे 2021 वावीक की लियूर चारेश्चर बनाने जा रहे हैं, तो दोस्तों आपको पूरे एक एक आफशन, अपर किसी वर्क को जो रईश्टा रहते है Apache पूरा एक लाइब आपको दिखाऊंगा टेक्निकल एडमेंड, प्रोग्रेस, रिबोर्टिंग पूरा आपको करकर उस पर पेमेंड बॉचर बनाकर आपको कुछी दिनों में वीडियो पोस्ट करकर बताऊंगा और दोस्तों सारी चीजे यूजर मेनेजमेंट से यूजर प् इक्टिविटी एक्षन प्लान इनी सब पर दोस्तों अभी आपको बहुत जल्दी वीडियो बनाकर पोस्ट करने वाला हूं तो आप मेरे साथ बनने जरू रही है आपको पता ही है मेरी यूट्यूब चैनल ऑनलीन पंचाया थे और दोस्तों आप ज्यादा ज्यादा सब्स